नमस्कार विदार्थियों स्वागत हमारे यूटूब चैनल में एक बार फिर हम आपका हमारे यूटूब चैनल में हार्दिक अविनंदन हार्दिक स्वागत करते हैं बात करने वाले हम CET graduation level का result आने के बाद में जो विदार्थियों के comment आ रहे हैं कि इसकी कटोफ कितनी जा सकती है ठीक है विदार्थियों तो इसी वीडियो में हम उसी के उपर चर्चा करने वाले हैं हम आपसे विश्तर चर्चा करने वाले हैं कि CET की कितनी कटोफ रह सकती है कई विदार्थी पूछ भी रहे के सराम तैयारी कर ले या नहीं करें तो इसी के उपर इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं जो scorecard था वो सामने आ चुका है उने के बाद में जो आपका score है उस score के बाद में आपकी कटोफ कितनी जा सकती है तो विदार्थी अगर हम कटोफ की बात करें तो कटोफ की इसके अंदर अभी तक कोई ऐसी संभावना नहीं लगाई जा सकती है कि किस वेकेंसी के लिए कितनी कटोफ जा सकती है विदार्थी वो इसके अंदर बात करें हम कटोफ की तो इसके अंदर 15 गुने विदार्थी पास किये जाएंगे अब वो 15 गुने विदार्थी किसके लिए पास किये जाएंगे जो आपकी वेकेंसी आएगी सपोज करो आपकी वेकेंसी 100 वेकेंसी आती है जैसे किसी के अंदर भी सबोच गरो हम कोई वेकेंसी ले ले महिला परिवेक्सक की वेकेंसी ले ले और महिला परिवेक्सक में अगर आपकी 100 वेकेंसी आती है तो आपकी कटोफ जो इसके अंदर जो विदार्थी पास किये जाएंगे इसके 15 गु यहां बताई प सकती है और बड़ भी सकती है तो जैसे कि सब्से ज्यादा वैकैंसी जूणियर अकाउंटेंट की है तो उस जूनियर अकाउंटेंट के अंदर जिसे 5000 वेकेंसी है तो 5000 लगबग 4900 कुछ वेकेंसी लगबग 5000 मान सकते हैं तो उस 5000 वेकेंसी का 15 गुना लगबग पिचेतर हजार विदार्थियों को क्या पास किया जाएगा और वो भी किन विदार्थियों को पास किया जाएगा जो विदार्थि इसकी क्या रखते हैं क्वालिफिकेशन रखते हैं जूनियर अकाउंटेंट की जो इसकी वैकेंसी जैसे पांच हजार के लगबग इसके पर है उनको पास किया जाएगा नहीं विदार्थियों जो जूनेर अकाउंटेंट की क्या रखते हैं क्वालिफिकेशन रखते हैं उन्हीं 45,000 विदार्थियों को क्या किया जाएगा पास किया जाएगा इसलिए इस कटोफ का इतना ज़्यादा अनुमान लगाना नहीं लगा तो आप इसकी तेयारी कर सकते हैं अब जैसे हम बात करें जनरल की तो विदार्त जोगर जनरल के अंदर जनरल और पीन की बात करें तो दोनों की कटोफ लगवक्त सेम रहने वाली है तो इसके दिनका scorecard 110 पलस है कितना है 110 पलस है अगर आपका scorecard 110 या इसके नीचे तो आप नहीं ले लेके न अगर 110 भी आपका scorecard है तो जिसी भी वेकेंसी के आप पुलिस की या पटवार की जूनियर अकाउंटेंट की प्लाटून कमांडर की जैसे कई वेकेंसी है तो उनकी तैयारी करना चाहते है तो 110 पलस अगर आप जनरल OBC में आपके नंबर है तो आप इसकी तैयारी कर सकते हैं जैसे हम SCST रिंक के कटोफ की बात करें तो SCST में और इन में SCST और other category है इसके अंदर अगर आपके 100 पलस नंबर है कितने हैं 100 पलस अगर आपके नंबर है तो आप बेजी जग इसकी क्या कर सकते हो CVT में जिसकी भी exam की तैयारी करना चाहते हो उसकी तैयारी कर सकते हो आप इसके अंदर ठीक है विदार दियो तो ये एक आपके लिए था कि आपकी कितनी क्या कटोफ जा सकती है बाकी तो इसकी कटोफ का अंदाजा जो आपका notification जारी होगा notification जारी होने के बाद जो आपकी vacancy आएगा उस vacancy का 15 गुना पास किया जाएगा तो notification के बाद में ही आपका अंदाजा लगा सकते हैं कि किस vacancy के लिए कितनी विदार थी और कितनी कटोफ आपकी जा सकती है अभी तक कोई ऐसा सई अनुमान नहीं लगा सकते कि इतनी कटोफ है जा सकती है ये आपके vacancy के उपर डिपेंड करेगा अब कहीं विदार्थियों का doubt है कि सरे CET 10 plus 2 का result कब तक आ सकता है तो विदार्थियों CET 10 plus 2 का result है अभी 10 से 15 जिन का time लगने की पूरी पूरी संभावना है कि कम से कम 15 मही के बाद में आपका क्या आएगा CET 10 plus 2 का result आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिलने वाला है जिस प्रकार से पहले भी था कि ग्रेजिशन CET का result आएगा उसके बाद में किसका result आएगा 10 plus 2 का result आएगा तो मही के महीने में 15 मही के बाद में इसके लगबग आपको 10 plus 2 CET का result देखने को मिलेगा उसके अंदर भी आपका वही स्कोर कार डाला जाएगा और स्कोर कार डालने के बाद में जो वेकेंसी आएगी उसी का 15 गुना विदार्तियों को क्या किया जाएगा पास किया इसके अंदर सबी वेकेंसी के लिए 15 गुना पास किया जाएगा नहीं विदार्तियों इसके अंदर जो विदार्ति जिस वेकेंसी के लिए योग्यता रखता है उनी जैसे महीला प्रवेक्सक के लिए मालो 100 सीट आई है तो इसके अंदर जो योग्यता रखने वाले 15 गुन लेवल था उससे संबंदित कहीं विदार्थयों को डाउट थे और अगर कटोफ का जैसे अंदाजा लगाना है हमें तो आप अपना स्कोर कार्ड जरूर डाले किसर मेरी और अपनी केटेगरी जरूर में मैसेज में वेजे किसर में इतनी नंबर आ रहे हैं इस केटेगरी सुए तो उससे आपकी कटोफ का और अंदाजा लग जाएगा तीक विदार थी हो तो यह आपके लिए जो डाउट थे उनके ऊपर हमने एक वीडियो बनाया कि आपके टैन प्लस ग्रेजेशन लेवल का जो रिजल्ट है स्कोर कार्ड है वहां चीज़ा किसकी क्या कर सकते हो तैयारी कर सकते हो अभी तक जो वेकेंसियों के जो निर्धारन किया गया है जो वेकेंसी आने की संभावना बाकी विद्दार थी हो जब भी नोटिकेशन जारी होगा वेकेंसियों के भढ़ कर आने की पूरी-पूरी संभावना है तो उस टा चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ओके धन्यवाद